पूरा आराम नहीं मिल पाता और इसी वज़े से सरदर्द की शिकायत भी रहती है घर पर आने के बाद भी हम दो या तीन घंटे कम से कम टीवी देखते हैं और इस लाइफस्टाइल के चलते हमारी आँखों पर चल्द ही भारी भारी चश्मे विचड़ जाते हैं चलिए आज हम आपको बताते हैं वो छे चीज़ें जिनके खाने से आपकी आँखें हो जाएंगी तंदुरूस्त और चश्मा भी हड़ जाएगा इसमें सबसे पहली चीज़ है आमला आमला बेहत ज़रूरी है आमला आँखों के लिए वरदान है इसमें मौझूद तत्व आँखों की रोशनी को सालों साल तक बनाए रखते हैं आप चाहे तो कच्चे आमले को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं इसके इलावा सुबह खाली पेट आमले का रस पीना या फिर आमले का मुरब्बा खाना भी सेहत मन्द होता है इलाइची को कभी अंदेखा न करें इलाइची शरीर के तापमान को संतुलित बनाए रखने के लिए काम आती है इसके नियविट सेवन से आँखों को ठंड़क मिलती है और आँखों की रोशनी बढ़ जाती है आप चाहें तो इलाइची और सौंफ को पीज कर पाउडर तयार कर सकते हैं इस पाउडर को ठंड़े दूद में मिला कर पीने से आँखों की रोशनी बढ़ती है अपनी डाइट में हरी पतेदार सबजियों को शामिल करें हरी पतेदार सबजियों में आईरन की भरपूर मातरा पाई जाती है जो आँखों की हेल्थ के लिए बेहत जरूरी है अखरोट बड़े काम की चीज है अखरोट में ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं अखरोट में मौझूद विटामिन E और फैटी एसिड्स आँखों की सेहत के लिए बहुत जरूरी है आँखों को लंबे समय तक हेल्थी रखने के लिए डाइट में अखरोट को शामिल करना ने भूलें इसके बाद आता है आसानी से मिल जाने वाला गाजर का जूस जी हाँ गाजर का जूस पीना सेहत के लिए तो अच्छा होता ही है साथी आँखों के लिए भी बहुत फाइदेमन्द है रोजाना एक ग्लास जूस पीने से आपकी आँखों पर चड़ा चश्मा उतर सकता है वैसे तो हम हर कहावत में कह देते हैं अगर बूलने की बिमारी है तो बादाम खाया करो अगर कमजोर हो तो बादाम खाया करो अगर ताकतवर बनना है तो बादाम खाया करो अब हम आपको बताते हैं अगर आँखों को ठीक रखना है तो बादाम खाया करो पानी में भीगे हुए बादाम खाने से बहुत फायदे होते हैं लेकिन आपको शायद ही पता हो कि बादाम भीगोकर खाने से आँखों की रोशनी भी बढ़ती है तो दिमाग के साथ-साथ आँखों की रोशनी बढ़ाईए और बादाम खाईए तो ये च्छे आसान सी चीजें जो हर वक्त हमारे घर में मौजूद रहती हैं इनको खाने से आपकी आँको पर चढ़ा ये मोटा चश्मा उतर सकता है बोल्सकाई के इस वीडियो में इतना है और अधिक वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और सेहत और स्वास्ता से जुड़ी खबरों के जानकारी के लिए लॉग इन कीजिए बॉल्सकाई डॉट काम पर